Hello friends, welcome again to my YouTube channel. और आज मैं फिर से लेकर आया हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एवं महत्वपूर्ण वीडियो जिसमें हम बात करने वाले हैं RPSC से संबंधित उस अपडेट के बारे में जो भर्ती परीक्षाओं हेतु आवेदन करने वाले लाखों बेरोजगारों और अभ्यर्थियों के लिए वरदान साबित होगा और स्वयं RPSC के लिए भी एक मील का पत्थर साबित होने वाला है। तो फ्रेंड्स, अपडेट के अनुसार RPSC के सफल कार्यान्वयन के लिए सरकार की ओर से RPSC के पूर्व अध्यक्ष एम एल कुमावत की अध्यक्षता में कमेटी बनाई थी, जिसने अपनी रिपोर्ट में मुख्य तीन सिफारिशें की हैं। वो कुछ इस प्रकार से हैं। पहली सिफारिश है, अभ्यर्थियों से बार बार फॉर्म भरवाने के बजाय one time registration की व्यवस्था होनी चाहिए। सेकंड है, RPSC समय पर भर्ती परीक्षाओं की अभ्यर्थना भेजे। और फ्रेंड्स थर्ड है, RPSC परीक्षाओं का आयोजन तय कैलेंडर के अनुसार करवाए ताकि अभ्यर्थियों को कोई असुविधा नहीं हो। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं वो न्यूज़ कटिंग और लेते हैं इस बारे में संपूर्ण खबर। तो फ्रेंड्स ये है वो न्यूज़ कटिंग, RPSC खबर है। सरकार ने कुमावत कमेटी की सिफारिश पर तय की गाइडलाइन, बार बार फॉर्म भरने का नहीं होगा झंझट, शुरू होगा one time registration. उसके बाद में है फ्रेंड्स, भर्तियों के लिए आवेदन करने वाले लाखों अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी खबर है। राजस्थान लोक सेवा आयोग जल्द one time registration शुरू करेगा। अभ्यर्थियों को केवल एक बार ऑनलाइन फॉर्म के साथ सूचनाएं देनी होंगी। इसके बाद वे सिर्फ निर्धारित शुल्क देकर अलग अलग परीक्षाओं में बैठ पाएंगे। उसके बाद में कुमावत कमेटी की सिफारिश क्या है। सरकार ने RPSC के पूर्व अध्यक्ष एम एल कुमावत की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय कमेटी बनाई थी। कमेटी ने कार्मिक कार्मिक विभाग को RPSC को समय पर अभ्यर्थना भेजने, परीक्षाओं का आयोजन सहित बार बार फॉर्म भरवाने के बजाय one time registration की सिफारिश की है। सरकार बीते अक्टूबर में यह गाइडलाइन जारी कर चुकी है। कार्यवाहक अध्यक्ष डॉक्टर शिव सिंह राठौड़ ने कंप्यूटर IT विभाग को कामकाज त्वरित करने को कहा है। उसके बाद में है one time registration की प्रोसेस क्या होगी। वेबसाइट पर एक बार भरना होगा ऑनलाइन फॉर्म, नाम, जन्म तिथि, माता पिता का नाम, शैक्षणिक योग्यता और अन्य सूचनाएं ये भरनी होंगी। RPSC में रजिस्ट्रेशन के बाद मिलेगा यूनिक नंबर और जो यूनिक नंबर मिलेगा उसका यूज करते हुए आगामी भर्तियों के लिए फॉर्म जो है अप्लाई किए जाएंगे और जो फीस भरने की प्रक्रिया होती है वो करी जाएगी। आयोग के डिजिटल वॉलेट में सुरक्षित होंगे दस्तावेज, सबसे महत्वपूर्ण होगा वो भी डिजिटल वॉलेट में सुरक्षित रहेंगे और बार बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने की दिक्कत भी नहीं रहेगी। सरकार की गाइडलाइन 15 जुलाई तक करना होगा अभ्यर्थनाओं का परीक्षण। जो RPSC अभ्यर्थनाएं भेजेंगी सरकार के पास में उन्हें 15 जुलाई तक परीक्षण करना होगा सरकार को। उसके बाद में तकनीकी आपत्तियों का कार्मिक विभाग इकतीस अगस्त तक निस्तारण करेगा। आयोग 30 सितंबर तक भर्ती कैलेंडर जारी करेगा, यानी कि आयोग को भर्ती कैलेंडर भी जारी करना होगा। भर्ती पदों का ब्यौरा, परीक्षा चरण, समयावधि का आदि का ब्यौरा तय करना होगा RPSC को। उसके बाद में फ्रेंड्स अभ्यर्थियों को और आयोग को क्या फ़ायदा है इससे, तो अभ्यर्थियों को नहीं भरने होंगे प्रत्येक भर्ती के फॉर्म।
आयोग के यूनिक आईडी से कर सकेंगे भर्तियों के आवेदन। आयोग को नहीं चेक करने होंगे बार बार डॉक्यूमेंट्स, क्योंकि यहाँ पे पहले बता दिया गया है कि आयोग के डिजिटल वॉलेट में सुरक्षित होंगे दस्तावेज, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया भी बार बार नहीं करनी होगी। अभ्यर्थियों को देनी होगी सिर्फ एग्जाम फीस। फॉर्म में त्रुटि होने पर ऑनलाइन करेक्शन विकल्प, ये विकल्प जरूर मिलेगा। अगर कोई विकल्प जोड़ना है या कुछ त्रुटि रहने पर करेक्शन करना होगा तो ये विकल्प जरूर दिया जाएगा। दस्तावेज सत्यापन में भी one time registration होगा। सरकार की गाइडलाइन के अनुसार आयोग व आयोग one time registration शुरू करेगा। IT विभाग और अफसरों से चर्चा की है, अभ्यर्थियों को बार बार भर्तियों के फॉर्म नहीं भरने पड़ेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी RPSC एस्पिरेंट्स के लिए एक अच्छी खबर। अब अभ्यर्थियों को ना तो बार बार फॉर्म भरना पड़ेगा और ना ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना होगा। तो फ्रेंड्स, जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी करें। साथ ही इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।